नमस्क्राइब जुडेंगे कुलदीप जी भारत काश्रु जी और सुनिल पंता जी पहली भारत काश्रु जी से पूछूंगा भारत जी एक पत्रकार वारता होती है उसमें ये कहा जा रहा है कि आप अपना जो वोट है उसको बाइक कॉड़ करें यानि कि वोट ना डालें य कहां तक सही है देखे मैंने भी सुना आज प्रसलिस देखी है एक और्गनाजेशन की जिनकी फेंटैसी की माइंड सेट है जो पैंती साल हमारी कम्मूनिटी के जाया कि वन प्लेस सेटल्मेंट के चकर में अब होनों ने जो बाइकाट की जो आपने प्रसवारता में या करता हूं बाइकाट एक ऐसी चीज है जो हुरियत ने भी कश्मिर में किया था और कुछ प्लिटिकल पार्टीज ने किया था बाइकाट इस एंटी नेशनल एंटी डिमोक्रेटिक एक्ट मैं उसको सपोर्ट नहीं करता हूं यह कम्मूनिटी के लिए मिसगाइड है और कम्म कर्मूनिटी को 35 साल में बुरबाद करने वाले 35 साल में एक गलत फ्यमी में रखने वाले अब बाइकाट को प्रमोट कर रहे हैं गवर्मेंट आफ इंडिया ने कमिशन आफ इंडिया ने एविय मिश्यन पर काफी सारे ऑप्शन है उसमें एक ऑप्शन नोटा भी है लीगल है legal option है जो recognized है government of India से तो अगर हमें अपनी resentment दिखानी है कश्मेरी पंडित के लिए कुछ नहीं किया किसी भी political party ने किसी भी political party ने कश्मेरी पंडितों की सुदनीली 35 साल से और हमें जिससे उमेद थे उसने भी हमें वैसा ही दर्बदर कर दिया तो instead of calling it by car नोटा चुनना चाहिए नोटा के थूँ एक लीगल डिमोक्रेटिक वे से अपनी resentment दिखा दो लेकिन जिस मुलक में आप रहते हो जिस country में आप रहते हो जिस जहां पर आप बोलते हो हम हिंदोस्तानी है तो हिंदोस्तानी हो के आफ अन दिमोक्रेटिक वे से anti-democratic activity और anti-indian national एंडी इंडियन पॉलिसीज और anti-indian activity नहीं कर सकते मैं इसको कंडम सरे से कंडम करता हूं और बड़ी मद्जमत करता हूं मैं इस चीज़ के गुल्षण जी आज दुबारा आपने मोका दे दिया इसी मुद्धे पर बात करने के लिए यह बड़ी ही बदकस्मती है कि पिछले 35 साल से इस कश्पिरी पंडित को जो गुमरह किया जा रहा है वो आपको कहने की हमें जरूरत नहीं है यह आप जग जाहिर है कि कैसे प्लिटिकल पार्टी जो है कोई भी प्लिटिकल पार्टी उसके कैसे बुरबाद किया इस कश्पिरी पंडित को और कैसे इनस्टाल करते हैं लोगों को कि आप बात कर लो सवाल यह है कि जैसे मेरे सवालल यह है कि जो लोग जिन लोगों ने नोटा का आप्शण रखा वो तो कोई लोग है ना जिन्हों ने नोटा का यह रखा मुझे लग रहा है कि जिन लोगों ने ये press conference करके लोगों को कश्मीरी पंडित community को गुमराह करने की कोशिश की है कश्मीरी पंडित को एनमास निकल के नोटा का बटन दबा के एमित शाह जी के कल वाले उन बयानों का भी जवाब देना चाहिए कि भाई हम इकठे हैं और आप जो हमें डिवाइड करते हो ये डिवाइड एंड रूल की पाल्स थोड़ दीजे हम संगठित है और नोटा का बटन दबा के हम सरकार को भी बताना चाहते है कि हमारी ताकत है हमारा decisive vote है और आने वाले समय में हम फैसला करेंगे बाकि आप जतना भी जो भी आप जिसे भी आप जैसे भी ऑपरेट कर रहे हो आपका ऑपरेशन जो है कश्मीरी पंडित की वियो पॉइंट से आपका हर कोई ऑपरेशन गलत है जब तक आप कश्मीरी पंडित को confidence में नहीं लेती है as far as this today's election is concerned I strongly condemn जो आज उन्होंने प्रसवारता में बात की यहां अपनी मीटिंग में बात की as a social activity जिसने 25 साल में काम किया है समाज में मैं यह कहता हूँ इस में इस जुन्होंने भी यह बात की है इन में और कोई भी इन में अंतर नहीं है हमें नोटा का बटन दबाना चाहिए मेरी अपील रहे कि सब कश्मीरी पंडित साथियों से जो में है जो हुस्टाइल एडमास्फेर में है उनको नोटा का बटन दबाना चाहिए मैं आप से सवार रखूंगा नोटा कहीं ना कहीं देखे नोटा की बात कर रहे हो आप आपके community के कुछ लोग election लड़ने गई हैं कुछ को forum भरने दिया कुछ को forum की फीस भी ले लेकिन फॉर्म नहीं भरने दिया अगर अपनी community का कोई व्यक्ति लड़ता या कोई देखे वो पाल्टी जो आरड़ी किश्मिरी पंतों के लिए पहली भी कुछ न कुछ करती रही है अगर आज वो चुनाव में उतरी है आज अगर मदद करना चाहती है अगर आपने नोटा दबा दिया तो उस पाल्टी की किस तरह से मदद करेंगी आप गुलशन जी सबसे पहले आपका धन्यवाद के आप जो हरसमें हमारी बात करते हैं सबसे पहले में आना चाहता हूँ नोटा ही तो नोटा हमने 2013 में जो है दिल्ली पार्लिमेंट से इसको पास करवाए किसी को कोई बंदा पसंद नहीं हुआ करता था उसके बाद जो हमने एक नोटा उप्चन लाये था उससे क्या मतलब था कि अगर यदि आप इन लोगों को वोट नहीं डाल रहे हो यदि में जाती आप नोटा होगी तो दुबारा जो है उस एलेक्शन में कंटेस्ट हो वहा करता है आज कैसे जो है किसी और्गेंजिशन को एक खराल आगा है कि आब हम बाइकाट करेंगे क्योंकि चुक्ति साल के बाद अगर आप पहले कहते हैं तब तो ठीक है हम तो 2010 से ही कह रहे हैं कि भीया आप जो नोटा पर डाल दीजे क्योंकि हमने किसी पुल्टिकल अगर मुझे उस वोट के बादे कोई बेंपट नहीं मिला है अगर मुझे उस वोट के बादे कुछ बेंपट मिलता है जैसे मैं कुद ये पहीं बारे कैच को मैं जैसे वहाँ पर पंच रहा चुका था मेरे पास पांच राक रुपे की जो एक एस्टमेट आयता है मैं पास जो मेरे ऐक पन्ड आया था उसमें मैंने क्या कि है चारजार दोसो चुबीस कवार्टर से मेरे हैं पर अपर अपर में 20-22,000 लोग है अनी जगह जितने मुठी में है पुर्प्पु में है बाकी जगह उपर है अगर वहां के लोग वहां से चुनके जाएंगे तो मुझे लगता है करना चाहिए उस आदमी को वोट करना चाहिए करना चाहिए लेकिन जिसे साथ से आज भी हमें वही बनारस के ठग जो 1990 से लेकर आज तक हमें बेचते आए आज भी हमें वही ठग बेच रहे हैं मुझे लगता है कि उनको आप शरम आनी चाहिए तो कि तीन जनरेशने हमारी खतम होगे उनके यह इतनी दर्द थी वह आज स जैसे पिछे भी जो है कुछ लोग जो है प्रस क्लब में जो प्रस कोंफेंस कर रहे थे वहां पर भी जो है इस तरिके की मुद्धे उठे बात उठे कि जिसमें जो है वह अपना मफाद के लिए कर रहे हैं ताकि आम जंता के वह बाट चली सर अगर आपकी मर्जी है नोटा करेक्ट हमारा कोई कोई पसंद नहीं आपको लगता है कि किसी से कोई नहीं है तो बैटर है कि नोटा कीजिए लेका बाइकाट मत कीजिए कुकर बाइकाट हुरियत ने 2013 तक 2019 तक किया उसके बदले क्या मिला जमु कश्मीर की कैसे बरबाद हुए आने वाले दिनों में कश् परियत और हम में कोई परेक्ट है कि लेकिन जो आपको आपका मन करें आप कर सकते हैं लेकिन कोई ना कोई पाल्टी ऐसी है जो किश्मीरी पंटों के लिए कुल्दीब जी कुछ बोलना चाहते हैं गुल्चन जी मैं बस दो मिनट आप से और ले लूँगा ये हमारे लिए बड़े फकर की बात है कि हम इंडियन पार्लिमेंटरी डिमोक्रेटिक सिस्टम में रहते हैं लेकिन बदकस्मिती ये है कि इन पैंतिस सालों में जितनी भी सकसिस्यों गवर्रमेंट्स आई उनके ल हर कोई सरकार विफल हो गई है मैं एक सजेक्शन और देना चाहता हूँ अभी जो इन्होंने इसी के रिलेटिड जो बात करी है कि हम आपको दो मेंबर्स दे देंगे जिनको आप नॉमिनेट करेंगे आपकी चैनल की वसादत से ये कहना चाहता हूँ ये वही पुरानी शरा आप इंडिया सिंसियर है टोडस दे वेलफियर आप कश्वीरी पंडित कम्यूनिटी दे शुड फैसिल्टेट इंट्रा कम्यूनिटी एलेक्शन वहां पे एक एलेक्शन करके एक रिप्रेजनेज को चुने अगर वह सिंसियर है तो भी इसका वो इजाला कर सकते है हमारी सम लेकिन तवारी गवा है जब जब कश्वीरी पंडित के साथ ऐसा जुलम हुआ है आप तवारी चले जाएए सरकारें हिली है और यह सरकारें भी हिल जाएंगी अगर इन्होंने हमारी सुद अभी भी नहीं ली हमारे साथ बहुत बाव बेदबाव हो रहा है और इसकी टिपलू के नाम से कुछ बनाया जाएगा यह पहले क्यों नहीं बनाया है उन्होंने यह भी बोला है कि कश्मेरी पंडितों का 6000 फैमली का हमने काम खतम कर दिया है पुनरवास का अब कौन बचा उसमें वालमुकी समाज और पियो जोके के लोग इसका मतलब कश्मेरी पंड का पुनरवास कंपलीट हो चुका है जो दुखत है जो शरमनाक है जो सब्सक्राइब जूट है यह हमारे लोगों को भी समझना चाहिए कि जो इनके पीछे पीछे आंखें बंद करके दोड़ रहे हैं चाहे कांगरस के साथ हो चाहे बिजेपी के साथ हो और जो इन्होंने वहां पर कश्मीरी पंडितों को खड़ा किया है एलेक्शन लड़ने के लिए उन बाईयों को भी मैं यह कहना चाहता हूं बाई अपने फारम वापस ले लो और नोटा का बटन दबाओ और अपनी सित्रंगत बनाओ एक जगह पे आके कि हम किसी जगह स्टेंड करते हैं चल बघ्ट मत अने बाउट झाल भटनी बाउ है शोLast